नमस्कार आप सभी का हमारे चैनल जैगुरुदेव उत्राखंड में हार्दिक स्वागत है जैसा कि आप सबको विदित है हमारे चैनल पर महराजी से सम्मंदित अद्भूत कताओं की श्रंकला का संचाल बहुत ही सफलता पूरोग किया जा रहा है आप सभी की जो प्रेम भावना है आप सभी का जो स्ने है वे हमारे चैनल को प्राप्थ हो रहा है आप सभी से आग्रे करना चाते हैं निवेदन करना चाते हैं कि इसी प्रकार अपनी क्रिपा द्रिश्टी और अपना स्ने है बनाए रखिए और पूर्व की भाती कहना चाहू करें ताकि इसी प्रकार आपको और भी आने वाले नए वीडियो की जानकारी प्राप्त हो सके तो ऐसी ही एक अद्बुत कथा आज भी आपके लिए लेके आये हैं तो आएए बिना देर के आपको लेके चलते हैं अद्बुत कथा की ओर आप सभी जानते हैं कि महराजी हमारे बड़े ही देयालू हैं बहुत ही ज्यानवान हैं और बड़े ही स्नेहे प्रिदान करने वाले हैं तो आप सभी जानते हैं महराजी से छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी या किसी भी प्रकार की कोई वारता छिप नहीं सकते चाहे कोई कितना भी गूड रहस्य हो चाहे किसी के मन की छिपी हुई बात हो चाहे किसी की कैसी भी भावना हो महराजी से छिपना असंभ हो तो आज की कता आपको यही प्रेहना देगी कि महराजी से आप किसी भी वारतों को छुपाने की बज़ाए महाराजी से कहिए और आप देखेंगे कि महाराजी आपके लिए सदेव सहयक होगी तो एक बार महाराजी कैंची आश्रों में अपनी कुटिया में बैठे हुए थी तो एक फौजी अफसर उस समय कुटिया में आया और महाराजी के सामने हाद जोड़ कर खड़ा होगी श्रद्धा पूर्वग महाराजी के जो दर्शन थे करने का बहुत ही इचुक था बड़े ही श्रद्धा भाव से स्नेह भाव से महाराजी से मिलने पहुचा था तो महाराजी को देखकर हाद जोड़कर खड़ा हो गया वहीं पर महाराजी के एक अन्य भक्त श्री किशनलाज शाहा जी अपनी सात वर्षिये पुत्री के साथ बैठे उड़े थे उनकी लड़की जो थी फोजी जो अफसर आये थे महाराजी से मिलने के लिए उनको बड़े ही भाव से जैसा कि मैंने आपको बताया कि फोजी अफसर थे बड़े ही श्रदा भाव से महाराजी के दर्शन कर रहे थे हाज जोड़कर तो जो किशनलाज शाहा जी है उनकी सात वर्षिये छोटी सी बाली का फोजी अफसर को निहार रही थी जैसे कि उस कन्या को फोजी अफसर में एक प्रकार का जो आप समझ सकते हैं जब हम छोटे बच्चे हैं किसी ऐसे व्यक्ति को देखते हैं जिसे पहले ना देखा हो तो निहारते हैं उसको आप एक तरी किसे समझ सकते हैं कि जानने के इच्छुक होते हैं कि ये कौन है व्य तो उसी प्रकार से वह बच्ची फौजी अफसर को निहा रही थी तो जब शाह जी ने देखा कि बिटिया फौजी अफसर को निहा रही है देख रही है तो उन्होंने एक चीज पाया कि उनकी लड़की की जो नजर थी उस कण्या की जो नजर थी, फौजी अफसर के कानों पर पड़े लंबे बालों पर थी, टिकी हुए थी जैसे कि आपने देखा होगा, स्वरूप सभी का भगवान के समान होता है भगवान ने सभी को सुन्दर काया दिये है तो हर पकार का जो स्वरूत है वह सुन्दरी है क्योंकि इश्वर की सबसे बड़ी और विचित्र जो रचना है वह है मानव तो अब जो फौजी अफसर थे आप जानते हैं फौजी अफसर जिनके बारे में जिक्रे कर रहा हूं उनके कानों पर लंबे लंबे बाल और ऐसे बाहर को उभरे हुए बाल थे तो वाली का थी छोटी बच्ची थी तो उनको देख रही थी और अचनक जैसे ही शाह जी ने इपाया कि बिटिया फौजी अफसर को निहार रही है और समझ गए कि वो क्या बात है और लड़की को अचनक हसी आ गए और अपने पिता के कानों में फुस फुस आते हुए कुछ कहने लेगे अब आप समझ सकते हैं एक छोटी बालिका है और साथ वर्ष की जो आयू है वह बहुत बड़ी आयू नहीं है बच्चपना है और शाह जी समझ रहे थे इस बात को भाप रहे के लेकिन उन्हें एक भई भी भी था कि फौजी अफसर नाराज ना हो जान कर तो यह सब जो टे रहे हैं और शाह जी और बीटिया के बीच में क्या चल रहा है उसको भी देख रहे हैं समझ रहे हैं परख रहे हैं तो क्या होता है कि सामने तकत पर महरा जी बैठे हैं और अब क्या होता है कि महराजी ने सुनने के लिए अपना सर जुकाया कि वो क्या फुस्पुसार है उस बात को जानने के लिए लीला है महराजी कि आप समझे बड़े गौर से आपको बहुत कुछ सिखने को मिलेगा तो महराजी ने जैसे ही सिर जुकाया लेकिन लड़की अपनी बात कहकर चुप हो जुकी थी उस वर महराजी ने उसके पिता से पूछा क्या कह रही है लड़की लड़की क्या कह रही है पिता जो थी वो असमंजस में पड़ गए उन्हें बताये नहीं समझ भी नहीं आ रहा था कि बताएं या ना बताएं कि अगर बताया महराज जी तो वैठे ही है और अगर महराज जी को सामानी तोर पर ऐसे ही बताया वारता करते हैं तो उन्हें भाय था कि कहीं फौजी अफसर न सुन ले पर फौजी अफसर सुन लेंगे तो महराज हो जाए तो वह नहीं चाहते थे शाह जी भी नहीं चाहते थे कि उरकी बिटिया की चोटी सी एक जो हरकत है या प offers हरकत कहली जे या ये चोटा सा जो जो आपर छोटा सा एक हास्ति से माहौल बनावा था ऐसे करते हुए कहीं वो लज्जित ना है महसुस करने तो इस तरह का एक अस्मंजस था भै था तो महराजी तो महराजी हैं महराजी पूछने लगे बताओ क्या कह रहे है ये रड की तो पिता अस्मंजस में पड़ गए अब महराजी सब कुछ समझ कर भी उनके मुख से सुनना जा रहे देखे मैंने कहा ना महराजी की लिला है आप समझे महराजी बड़े ही दयालू है और किसी भी प्रकार की जो वारता है मैं पहले ही आपको कह चुका हूँ चाए छोटी बात हो बड़ी बात हो हासिव्यम हो कुछ भी हो महराजी के समक्ष अगर महराजी के संग्यान में आ गया है तो वह सब कुछ पहले तो संग्यान में उनके स्वतह ही आ जाता है क्योंकि आप और मैं या कोई भी वक्ती महराजी की लिला को कभी समझे नहीं सकते तो वही देखे की लिला है महराजी पार बार उन्हें बोल रहे हैं कि बताओ क्या कह रही है तो महराजी सब को जान चुके थे और उन्होंने फिर भी कहा बोलता नहीं शिरी साहजी के पास कोई चारह नहीं रहे गया कि वह लड़की की बाते ना बता है महाराजी बार बार पूछें कैसे करें महाराजी का भी अनाधर कैसे कर सकते थे तो क्या हुआ कि उन्होंने महाराजी को बता दिया कि ऐसे ऐसी बात है महाराजी बीटिया ऐसे बोल गई है क्या करें महाराजी बोले चुप करा लड़की को इस लड़की को चुप करा महराजी की कृपा ऐसी हुई महराजी ने जो भी बात कही महराजी ने तो इसको सामाने तोर पर बोल दिया ऐसे ही वहाँ पर फौजी भी खड़ा है बच्ची भी बैठी है शाहाजी भी मोज़द और महराजी ही महराज जी ने बोल दिया स्पस्ट बोल दिया कि चुप करा इस लड़की को लेकिन हुआ क्या सामने खड़ा फौजी महराज जी के ये वाक के लेकिन फौजी अफसर महराज जी के यह वाक के नहीं सुन पाए लेकिन महराज जी के वाक के शाहाजी को सुझें ये विक्षा दिशूगी है तो आप समझ गए होंगे इस पूरी कथा का जो व्याख्यान है मैं पूरा आश्वस्त हूं पूरी बात में समझ चुका हूं और आप सभी को भी ये बात समझ में आ गए होगी मेरा इसा विश्वास है कि महाराजी की लीला है कि यह बात केवल इतने सिमित व्यक्तियों तक कही जानी है और कितने व्यक्ति को नहीं सुनानी है तो वो भी महाराज जी की फिरपा से ही तै हो जाता था इस प्रकार इस कथा से आप सबी समझी गए होंगी कि महाराजी कितने रह समीत है महाराजी जो कहना चाहते थे वह भी कहा दिया जिसे सुनाना चाहते थे उसे सुना भी दिया जिसे नहीं सुनाना चाहते थे उसने महाराजी की बात सुनी भी नहीं और वह फॉजी अफसर बड़े स्षड़ा भाव से महाराजी के इंतर्शन पाकर रवाना हो गया और शहाजी इस वैसे में लीला को देखकर महराजी के प्रतिक और भी जाबा उसक्रितक जाए तो आप सभी समझ सकते हैं कि महराजी जो हैं सभी की बाते सुनते हैं बजाए अपने दिल में अपनी दिमाग में किसी भी बात को छुखाने की बजाए महाराजी के समख अपनी बात रख दे मैं आप सभी को ये कहना चाता हूँ अपनी बात महाराजी साब कहिए वे समकी बात सुनते हैं वे विद्यमान है इस पूरी स्रिष्टी के कणकण में लेकिन चाहिए तो चाहिए हमें सिर्फ एक चीज और वो है श्रद्दा भाव देन और महाराजी के पती जुकाव श्रद्दा तो आज की आपको यह कथा कैसी लगी अवश्य कमेंट बॉक्स में लिखेगा और इसी प्र महाराजी से संबंदे पूरी जानकारियां प्राफ्ट होगी आपको अद्भूद और रहसमें कथाओं की बारे में मालूमात होगी और महाराजी की प्रकावत आप सभी होगी ऐसा देरा वश्रास है तो इस क्रम के अंतुम्चरह में हम आ चुके हैं अपने शब्दों को में समापन की ले जाए हैं और समापन के चाने सब्सक्राइब सभी से कहना चाहूं है कि आप सभी अपना ध्यान रखें क्योंकि महाल आप सभी जानते हैं कि दो सालों से हम सभी लोग बहुत बड़े कष्ट से देरे देर उबर रहे हैं लेकिन कुछ ऐसी अभी भी जो है स्वा बढ़ों का सम्मान करें बढ़ों को साहता करें बढ़ों का भी आधर करें और सबसे बड़ी बात यही है ईश्वर की पती श्रद्धावांद्री अपने इस क्रमात को समापन करता हूं पङिलता हूं आप से अगले क्रमात तब तक के लिए जय गुरु बे जय शरी राम जय उबरा, nपरे encourage लोया ऑगyu हं एान्म म्रस्या कश भीतर प्रूई रुटर, हैं मिया अभाई, हैं मेल्स कश शमें, का जो हुआ छारााइ लगले Church